नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। जो आज हमारा टॉपिक रहेगा रेशो प्रोपोर्शन का पार्ट नंबर थ्री रहेगा। इससे पहले हम दो पार्ट कर चुके हैं, जिस बच्चे ने नहीं देखे हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और वीडियो के एंड में भी दिखाई दे जाएगा आपको स्क्रीन पर। आज अपने थर्ड पार्ट में रहेगा, आपने सुना होगा दूध और पानी का इतना अनुपात है या मिला दिया जाता है, मिल्क ऑफ वाटर के जितने सम आते हैं लगभग उनको करेंगे हम एक ईजी वे में, ठीक है, बिल्कुल ट्रिक से भी करेंगे और बेसिक से भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा समय न लेते हुए पहला सम आज का देखते हैं क्या है कि दो बर्तन ए और बी में दूध और पानी का अनुपात तीन रेशो दो है और दो रेशो एक है और दोनों को समान मिश्रण में निकाल कर एक नए बर्तन में मिला दिया जाता है। क्या बोल रहा है, दो बर्तन है, दो बर्तन में उसने दूध और पानी का अनुपात दे दिया, तो बोल रहा है कि दोनों को मिला दूं मैं, दोनों बर्तन में जो दूध और पानी है अगर मैं दोनों को मिला दूं और दोनों में से फिर समान मिश्रण में से निकाल कर मैं एक नए बर्तन में मिला देता हूं, तो जो नया बर्तन में मैंने समान मिश्रण में से निकाल कर मिलाया, तो पूछ रहा है कि जो नए बर्तन में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा। पहले बेसिक बता देता हूँ, फिर इसकी ट्रिक देखना, ठीक है। तो देखो कितने बर्तन बोले भाई साहब उसने मेरे को दो। पहला बर्तन, पहले बर्तन में मिल्क ऑफ वाटर का अनुपात कितना दिया उसने, तीन रेशो दो दिया, यहाँ पर तीन हो गया, यहाँ पर दो हो गया, ठीक है। फिर सेकंड बर्तन, सेकंड बर्तन में क्या बोला, मिल्क ऑफ वाटर का जो अनुपात है कितना दिया उसने, दो रेशो एक दिया। फिर बोल रहा है अगर इन दोनों में से निकाल कर एक नया बर्तन क्रिएट किया जाए, मान लो थर्ड बर्तन क्रिएट किया जाए, तो इसमें जो मिल्क ऑफ वाटर का अनुपात होगा यह क्या होगा। ये क्या है, स्टेटमेंट है, जैसा जैसा उसने बोला मैंने लिख दिया। पहले बेसिक बता देता हूँ आप सभी को। देखो क्या कर लेता हूँ मैं, एक तरफ मिल्क एक तरफ कर लेता हूँ और वाटर एक तरफ कर लेता हूँ। तो मिल्क एक तरफ किया तो पहले में मिल्क कितना है, देखिए दूध तीन है, टोटल हिस्सा कितना, तीन और दो पाँच, ठीक है। दूसरे में मिल्क कितना है, दो है, और टोटल हिस्सा कितना, दो और एक कितना हो गया, तीन। तो इस प्रकार से एलसीएम कितना आ गया, पंद्रह आ गया। तो तीन तिया कितने हो गए, नौ हो गए, ठीक है। और पाँच दूनी कितना हो गया, दस हो गया। तो इस प्रकार से कितना आ गया, उन्नीस बटे पंद्रह क्या है, मिल्क आ गया हमारा। समझ गए, बेसिक किया बिल्कुल मैंने। क्यों, देखो पहले बर्तन में पाँच में से तीन मिल्क था, दूसरे में से तीन में से दो मिल्क था, मैंने निकाल लिया, ठीक है। अब फिर क्या है, वाटर निकाल लेता हूँ। देखो वाटर, वाटर निकाल लेता हूँ। पहले बर्तन में वाटर कितना है? दो है। टोटल हिस्सा कितना? तीन और दो पाँच। दूसरे बर्तन में वाटर कितना है? एक। टोटल हिस्सा कितना? तीन। तो इस प्रकार से इसका एलसीएम कितना आया? पंद्रह आया। तो तीन दूनी कितना हो गया? सिक्स हो गया, ठीक है। और पाँच एकम कितना हो गया? पाँच हो गया। तो कितना आ गया? ग्यारह बटे क्या है? पंद्रह हमारा वाटर आ गया। तो उसने अनुपात की बात पूछी है, तो मिल्क और वाटर का अनुपात बताइए। देखो उन्नीस बटे क्या पंद्रह अनुपात ग्यारह बटे क्या पंद्रह, पंद्रह से पंद्रह कैंसिल हो जाएगा तो कितना आ जाएगा मिल्क ऑफ वाटर का अनुपात उन्नीस रेसो ग्यारह क्या है हमारा राइट आंसर आ जाएगा। यहाँ तक मेरे ख्याल से किसी भी बच्चे को दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि बिल्कुल इजी वे वाला जो आपका बेसिक मेथड होता है, बेसिक जो आपको सभी को समझ में आ सकता है, ये तरीका बताया है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये जो बेसिक वाला है ये आप सभी कर सकते हो, ठीक है, ठीक है, इसको आप कर सकते हो। अब एक ट्रिक बताता हूँ। क्या ट्रिक जो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। क्या ट्रिक है? देखो पहले बर्तन में मिल्क ऑफ वाटर का कितना था? तीन रेसो दो था। दूसरे बर्तन में मिल्क ऑफ वाटर का कितना था? दो रेसो एक था। तो पहले का क्या लिख लो? टोटल लिख लो। तीन और दो कितने हो गए? पाँच हो गए। इसका भी क्या लिख लो? टोटल लिख लो। दो और एक कितने हो गए? तीन। इनको क्या है? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। तो इसको इससे गुना की नौ और तीन दूनी कितना आ गया? छः आ गया। इसको इससे मल्टीप्लाई की पाँच दूनी दस और ये कितना आ गया? पाँच एकम पाँच आ गया। तो कितना आ गया? उन्नीस रेसो ग्यारह हमारा क्या है? आंसर आ गया भाई। उन्नीस रेसो क्या ग्यारह हमारा क्या है? आंसर आ गया। ये आपका बेसिक मेथड था, ठीक है, और ये आपकी क्या है? ट्रिक थी। तो जैसा आपके मन में क्लिक होता है या जैसा आपको अच्छा लगता, हाँ एक चीज़ ज़रूर बता दूं, कई बच्चे ये सोचेंगे कि सर गलत भी हो सकता है, नहीं, अगर इस प्रकार का जहाँ पर भी सम आता है तो ये ट्रिक लगेगी भाई, कोई दिक्कत टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये या तो आप ट्रिक से कर सकते हो या बेसिक से कर सकते हो, मैंने आपके सामने दोनों चीज़ें रख दी है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट सवाल करते हैं। नेक्स्ट में क्या बोलता है कि मेरे पास दो बर्तन हैं, <coughs> ए और बी में दूध और पानी का जो अनुपात है वह क्रमशः चार रेसो तीन और दो रेसो एक के अनुपात में है। और एक बर्तन है उसका जो सात भाग पहले प्रकार के लिक्विड से तथा नौ भाग दूसरे प्रकार के लिक्विड से भरा जाता है, ठीक है। पहला जो भाग है वह है सात और दूसरा जो भाग है नौ, क्या है लिक्विड से, तरल पदार्थ से क्या है भर दिया जाता है। तो फिर इनमें जो नया बर्तन नि-, निकल के आएगा उसमें उसका अनुपात क्या होगा, ठीक है, नए बर्तन में इसका अनुपात क्या होगा। तो देखिए किस प्रकार से करेंगे। पहला बर्तन क्या, मिल्क ऑफ वाटर का अनुपात क्या है पहले बर्तन में, चार रेसो तीन। दूसरे बर्तन में कितना है मिल्क ऑफ वाटर का अनुपात, उसने दिया दो रेसो एक। बेसिक मैंने आपको समझाया तो आप कर सकते हो, किसी को दिक्कत नहीं होगी। कैसे कर सकते हो, पहले क्या कर लूँगा, मिल्क निकाल लूँगा। मिल्क कितना पहले में चार, टोटल भाग कितना सात। क्लियर। अब क्या बोला उसने, पहले भाग में, पहले भाग का मतलब क्या है, पहला ही भाग हो गया, ये पहला बर्तन हो गया। इसमें से कितना भाग निकाला जाता है, सात भाग निकाला जाता है। तो इंटू में कितना हो गया, सात भाग क्या है, मिलाया जाता है, इंटू में सात लिख दिया। प्लस दूसरे भाग में, दूसरे भाग में मिल्क कितना है दो, टोटल कितना तीन, और दूसरे भाग में कितना नौ निकाला जाता है या नौ मिलाया जाता है, हो गया। तो सात से क्या, सात कैंसिल हो गया, तीन तिया कितना हो गया, नौ हो गए, तीन दूनी कितना छः, और चार एकम चार कितना आ गया, दस आ गया भाई। ठीक है, इसी प्रकार से अब वाटर, वाटर का पहला भाग कितना हुआ, तीन हुआ, टोटल कितना सात, और पहले भाग में कितना मिलाया जाता है, सात मिलाया जाता है। प्लस दूसरे भाग में वाटर कितना है, एक है, टोटल कितना तीन, और दूसरे भाग में कितना मिलाया जाता है, नौ मिलाया जाता है। इस प्रकार से सात से सात कैंसिल हो गया, तीन तिया नौ हो गया, तो तीन एकम तीन और तीन एकम तीन कितना हो गया, छः हो गया, तीन प्लस तीन कितना हो गया, सिक्स हो गया। तो इस प्रकार से मिल्क ऑफ वाटर का जो अनुपात है दस रेसो सिक्स, इसका राइट आंसर आ गया। ठीक है, पहले मैंने बिल्कुल सिंपल बताया, पहला जो सम था वो सिंपल तरीके से बताया। अब की बार उसने क्या है, थोड़ा हमको कंफ्यूज करने के लिए, डराने के लिए एक दो भाग दे रहा है, उन भाग में इसे कैसे निकाला जाए। देखो है तो वही मेथड, कोई नई चीज़ थोड़ी है। पहला भाग तो इसका यही था ना, पहले भाग मिल्क में से भी वह सात भाग मिला रहा है और वाटर में से भी मिला रहा है, मिल्क में से भी वह नौ भाग मिला रहा है और वाटर में भी तो मिला रहा है। तो इसलिए दोनों में ये प्रक्रिया क्या है, पूरी हो रही है। उसने मेंशन थोड़ी किया है कि उसने तो बर्तन बोला है। देखो एक बर्तन का सात भाग, मतलब कि पहले बर्तन का सात भाग, पहले बर्तन का तो सात भाग ये हुआ, फिर दूसरे बर्तन का नौ भाग, दूसरा बर्तन हमारा ये हुआ। तो इसलिए आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल इजी वे में था, हमने क्या कर दिया, निकाल दिया। अब देखते हैं नेक्स्ट सम। अगला सम है कि तीन बर्तन है। पहले अब तक कितने बर्तन दे रहा था वो, दो बर्तन दे रहा था। अब की बार कितने बर्तन दे दिए उसने मेरे को, तीन बर्तन दे दिए। तो तीन बर्तन के अनुसार क्या बोलता है, देखिए कि तीन बर्तन है, उनमें दूध और पानी का, मिल्क ऑफ वाटर का जो अनुपात है तीन रेसो दो, दो रेसो एक और चार रेसो एक है। तो नए बर्तन में अनुपात बताइए, पहले बेसिक बताऊंगा फिर ट्रिक बताऊंगा। देखिए पहला बर्तन कितना, मिल्क ऑफ वाटर भाई तीन रेसो दो। दूसरा बर्तन में मिल्क ऑफ वाटर कितना, दो रेसो एक, और तीसरे बर्तन में मिल्क ऑफ वाटर कितना? चार रेसो एक। अगर इन सभी को मिला दिया जाता है तो एक नया बर्तन क्रिएट होता है, उसमें मिल्क ऑफ वाटर का क्या अनुपात मेरे को बताइए कितना होगा। जैसी स्टेटमेंट उसने बोली वैसा मैंने क्या कर दिया, लिख दिया। तो वही बात है, तीन बर्तन हो, चार बर्तन हो, छः बर्तन हो, दस बर्तन हो, पंद्रह बर्तन हो, कितने बर्तन हो, वैसे पेपर में तीन बर्तन से ज़्यादा नहीं देगा, हाईएस्ट तीन बर्तन मिलेंगे आपको। पहले क्या कर लेता हूँ, मिल्क निकाल लेता हूँ। पहले बर्तन में मिल्क कितना, तीन, टोटल कितना, तीन और दो पाँच। दूसरे बर्तन में मिल्क कितना, दो, टोटल कितना, दो और एक तीन, प्लस तीसरे बर्तन में मिल्क कितना, चार, टोटल कितना, चार और एक पाँच। तो इस प्रकार से एलसीएम कितना आ गया, पंद्रह। तो पाँच तिये पंद्रह, तीन तिया कितना हो गया, नौ, प्लस तीन पंजे पंद्रह, पाँच दूनी कितना हो गया, दस, प्लस पाँच तिये पंद्रह, चार तिये कितना हो गया, बारह हो गया। इस प्रकार से बारह और दस बाईस, बाईस और नौ कितना हो गया, इकतीस, इकतीस बटे कितना आ गया, पंद्रह आ गया। तो इसी प्रकार से क्या निकाल लूँ, अब वाटर ले लूँ मैं, पहले भाग में वाटर कितना, दो, और टोटल हिस्सा कितना, पाँच। दूसरे भाग में वाटर कितना, एक, टोटल कितना, दो और एक तीन। तीसरे भाग में वाटर कितना, एक, टोटल हिस्सा कितना, चार एक पाँच। तो इस प्रकार से इसका एलसीएम भी कितना आ गया, पंद्रह आ गया। तो पाँच तीन पंद्रह, तीन दूनी कितना हो गया, सिक्स हो गया। तीन पंजे पंद्रह, पाँच एकम कितना हो गया, पाँच हो गया। पाँच तीन पंद्रह, तीन एकम तीन हो गया। तो इस प्रकार से छः पाँच ग्यारह, ग्यारह तीन कितना हो गया, चौदह, चौदह बटे कितना आ गया, पंद्रह आ गया। रेशो की बात कर रहा है तो यहीं कट कर देता हूँ। तो मिल्क ऑफ वाटर का रेशो कितना आ गया, इकतीस रेशो चार क्या हमारा आंसर आ गया। तो इस प्रकार से हम बिल्कुल जो इजी मेथड है कर सकते हैं। इसमें भी आपको ज़्यादा टाइम लगने वाला नहीं है, आसान तरीके से आप कर सकते हो। ठीक है, समझ गए। अब बात आती है सर ट्रिक बता दो, चलो इसकी ट्रिक भी बता देते हैं, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। तीन बर्तन हुए तो क्या हुआ, देखिए अब इस सवाल की ट्रिक देखिए। ट्रिक में क्या बोलते हैं, पहले भाग का बर्तन का हिस्सा कितना था, तीन रेसो दो था। दूसरे का कितना था, दो रेसो एक था। तीसरे का कितना था, चार रेसो एक था। पहले का टोटल लिखो तीन और दो कितना हो गया, पाँच। दूसरे का टोटल लिखो कितना हो गया, तीन। तो बात तो वही है, क्या बात है, देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करो इनको, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच। अब अब दिक्कत यहाँ तक तो ठीक है, दिक्कत अब यह आएगी इसका टोटल लिख के इससे मल्टीप्लाई करूँ या इसकी मल्टीप्लाई इससे करूँ। देखो इसका टोटल लिख के इससे मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि ये तो अगर मैं इसका टोटल लेके मल्टीप्लाई करूँगा तो हमारा जो अगला बर्तन है वह निकल के आ जाएगा। तो क्या करना है मेरे को, तो इसकी मल्टीप्लाई इससे करनी है सेकंड वाले की। तो चार तीन कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, और तीन एकम कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। छः पाँच ग्यारह और तीन कितना हो जाएगा, चौदह। दस बारह और नौ कितना हो जाएगा, इकतीस। तो इकतीस रेसो चौदह क्या हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो यह हमारी ट्रिक थी, बेसिक भी मैंने बताया, ट्रिक भी मैंने बताई। अब आपको जोन सा अच्छा लगता है वह कर सकते हैं। देखो अगर दो बर्तन दिए होते तो दो में तो हम इनकी मल्टीप्लाई आपस में करते, अगर तीन बर्तन दिए हुए हैं तो जो दूसरे का टोटल है उसी की मल्टीप्लाई क्या है तीसरे वाले बर्तन से हमको करनी है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से ट्रिक हुई या बेसिक हुआ, आप दोनों तरीके से कर सकते हैं जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है भाई, नेक्स्ट देखिए, अगला सवाल यह है, सेम मैं पहले दूसरे वाले बर्तन का करवा चुका हूँ, क्या कि चार रेसो तीन, दो रेसो एक और तीन रेसो एक के अनुपात में, उनमें से पहले बर्तन में से मिश्रण को चौदह, नौ, आठ और अनुपात में इसी प्रकार क्या है निकाला जाता है। तो नए बर्तन में दूध और पानी का अनुपात बताइए। देखिए पहला कितना, चार रेसो तीन, दूसरा कितना, दो रेसो एक, तीसरा कितना, तीन रेसो एक। तो मैं लिख सकता हूँ कि कितना निकाला जाता है, <coughs> चौदह निकाला जाता है, नौ निकाला जाता है और आठ निकाला जाता है। ठीक है, लिख लिया भाई मैंने। तो वही बात तो वही है कि आप पहले आप इनका सभी का मिल्क ले लो। अब मिल्क, अब देखो पहले में मिल्क कितना भाई, चार है, टोटल कितना, चार तीन सात है। पहले बर्तन में कितना, देखो तीनों बर्तन में मिश्रण में निकाला जाता है, कितना निकाला जाता है, चौदह निकाला जाता है, तो निकाल दिया। प्लस दूसरे में मिल्क कितना है, दो है, टोटल कितना है, तीन है। दूसरे में कितना निकाला जाता है, नौ निकाला जाता है, निकाल दिया। प्लस तीसरे में मिल्क कितना, तीन है, टोटल कितना, तीन और एक चार है, और कितना निकाला जाता है, आठ निकाला जाता है, निकाल दिया। तो सात दूनी कितना हो गया, चौदह हो गया, तीन तिया नौ हो गया, चार दूनी आठ हो गया, चार दूनी आठ, तीन दूनी छः और तीन दूनी छः, छः और छः बारह, बारह और आठ कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो ये आपका आ गया बीस। तो इसी प्रकार से अब वाटर निकालो, पहले में वाटर कितना, तीन, टोटल कितना, सात, और इंटू में क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। दूसरे में वाटर कितना, एक, इन अपॉन कितना, थ्री, कितना निकाला जाता है, नौ निकाला जाता है। तीसरे में वाटर कितना, एक, टोटल कितना, चार, इंटू कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा।
सात दूनी चौदह, तीन तिया नौ, चार दूनी आठ, तीन और दो पाँच, पाँच और छः कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। तो इस प्रकार से यह हमारा रेशो निकल के आ जाएगा। बीस रेशो ग्यारह क्या है, मिल्क ऑफ वाटर का बीस रेशो ग्यारह हमारा निकल के आ जाएगा। तो इस प्रकार से अगर किसी भी प्रकार का सवाल देता है, कुछ निकाला जाता है, दो बर्तन तीन बर्तन या फिर मिलाया जाता है, तो हम इस प्रकार से कर सकते हैं। ठीक है भाई, समझ गए। नेक्स्ट करें, अगला सम देखते हैं, और भी अच्छे अच्छे सम क्या है ऐड किए हुए हैं। देखिए बहुत अच्छा सम है, ध्यान दें, दो तरीके से करवाया जाएगा। पहले थोड़ा बेसिक बता देता हूँ, फिर दूसरी बार मैं थोड़ा आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ। देखिए क्या बोलता है कि एक बर्तन में ए और बी दो प्रकार के लिक्विड है। किस प्रकार में है, तीन और दो के अनुपात में है। बर्तन में से 20 लीटर, बर्तन में से 20 लीटर मिश्रण को निकाल कर, क्या कर कर निकाल कर उसमें उतना ही बी लिक्विड मिला दिया जाता है। ठीक है, तो जिससे इसका अनुपात एक रेशो चार हो जाता है। तो ए और बी का जो लिक्विड शुरू में था, स्टार्टिंग में था, प्रारंभिक में जो मात्रा थी वह बताइए क्या रहेगी। देखिए पहले बेसिक करवाता हूँ। मैं मान लेता हूँ ए और बी का अनुपात कितना दिया, थ्री रेशो दो दिया। इनको मैं क्या मान लेता हूँ, एक्स मान लेता हूँ। थ्री एक्स और टू एक्स में इनको मान लेता हूँ। ठीक है, फिर उसने क्या बोला कि उनमें से बर्तन में से 20 लीटर मिश्रण को निकाल कर, अब निकालने की बात कर रहा है तो अब मैं क्या कर लेता हूँ, ए का हिस्सा भी निकाल सकता हूँ और बी का हिस्सा भी निकाल सकता हूँ। कैसे, देखिए ए का हिस्सा कितना, तीन, टोटल हिस्सा कितना, तीन और दो पाँच, और इनटू में कितना निकाल रहा है, बीस निकाल रहा है। ये तो मैं अब तक कर चुका हूँ क्योंकि मैंने बताया था कि पहले बर्तन में से नौ निकालता, सात निकालता, तो किस प्रकार से निकालते हैं, वही तो बात है। मिल्क ऑफ वाटर इतना है, उसमें से बीस लीटर निकाल रहा है, वही तो बात है, या बीस भाग निकाल रहा है जो पहले सम करवाए थे वही। तो मैंने मिल्क ऑफ वाटर की जगह अब की बार ए और बी दे दिया, तो पाँच चौका कितना हो गया, बीस, तो ए का हिस्सा कितना आ गया, बारह आ गया। इसी प्रकार बी का हिस्सा भी निकाल सकता हूँ, बी कितना, दो, टोटल कितना, तीन और दो पाँच, और कितना इसमें से भी, क्योंकि देखो दोनों में बर्तन में से बीस लीटर मिश्रण को निकाल रहा है, दोनों बर्तन में सेम निकाल रहा है, तो कितना हो जाएगा, पाँच चौका बीस और आठ हो जाएगा। इस प्रकार से जो ए का हिस्सा आया वह कितना आया, बारह आया। बी का हिस्सा आया कितना आया, आठ आया। उसने क्या बोला, ये क्या करते हैं, इनको निकाला जाता है। तो देखो थ्री एक्स, थ्री एक्स में से ए का हिस्सा निकाल दिया कितना, बारह। इसी प्रकार बी कितना, टू एक्स, टू एक्स में से कितना निकाल दिया, आठ। अब आगे स्टेटमेंट देखो क्या बोलता है।
उतना ही बी लिक्विड में मिला दिया जाता है। क्या बोला कि जितना हिस्सा, कितना हिस्सा 20 लीटर जो हमने निकाला था उतना ही जो 20 लीटर हुआ है किसमें मिला दिया जाता है, बी में मिला दिया जाता है। देखो स्पेशल मेंशन किया, किया हुआ है, बी लिक्विड में मिला दिया जाता है। अब देखो 20 लीटर निकाल रहे थे मिश्रण में से, अब उतना ही यह मिला रहा है, तो उसका मतलब क्या है, बी हमारा कौन सा है, बी तो हमारा टू एक्स है, इसमें कितना मिला दिया जाता है, 20 हमको मिला दिया जाता है। तो जिसके बाद जो रेशो है कितना हो जाता है, एक बटे चार रेशो हो जाता है। अब यहाँ तक जिस बच्चे को समझ में आ गया वह कर सकता है। समझने की बात यही थी, क्या थी, फिर देखो ध्यान दो, मैंने x मान लिया, चलो कोई बात नहीं। फिर मैंने a का हिस्सा, या ये मान लो ये मिल्क है, मिल्क मान लो, मैंने मिल्क ऑफ वाटर, मिल्क निकाल लिया बारह आ गया, वाटर निकाल लिया आठ आ गया। तो उसने क्या बोला कि बारह निकाला जाता है किसमें से, थ्री एक्स में से निकाल दिया। फिर पानी भी निकाला जाता है टू एक्स में से निकाल दिया। अब क्या बोल रहा है, जितना मिश्रण था ना उतना ही क्या है बी में मिला भी दिया जाता है। मिश्रण कितना था, टोटल बीस लीटर मिश्रण था, उतना ही किसी में मिलाया जाता है, बी में मिलाया जाता है। तो बी कितना है, बीस है, तो देखो ये हमने बी में मिला दिया। तो इस प्रकार से रेशो की, अगर ये बोलता ए में मिलाया जाता है तो हम यहाँ प्लस ए, ए में मिला देते, पर उसने तो बी की बात की है। तो इस प्रकार से हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके अब तो सोल्व कर सकते हैं। देखो किस प्रकार से सोल्व कर सकते हैं, चार तीन बारह एक्स माइनस बारह चौके अड़तालीस और टू एक्स माइनस एट्टी और अपॉन बीस प्लस बीस, ठीक है। तो इस प्रकार से टू एक्स इस प्रकार इस तरफ आके माइनस का हो जाएगा, कितना हो जाएगा, टेन एक्स हो जाएगा। ये उस तरफ जाके प्लस का हो जाएगा, अड़तालीस में से आठ गया चालीस, चालीस और बीस कितना हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी, सिक्स जो है एक्स की वैल्यू निकल के आ जाएगी। अब उसने पूछा क्या है, ए और बी की जो लिक्विड की शुरू की मात्रा थी, शुरू की मात्रा बताइए क्या है, ए और बी की लिक्विड की शुरू की मात्रा कितनी थी, तीन एक्स और टू एक्स थी, ठीक है। तो थ्री एक्स में क्या कर लेता हूँ, एक्स की वैल्यू पुट कर लेता हूँ अठारह, टू एक्स में भी एक्स की वैल्यू पुट कर लेता हूँ, कितना हो जाएगा बारह। तो शुरू में उनकी मात्रा कितनी थी, अठारह और बारह थी। तो इस प्रकार से यह हमारा क्या आंसर आ जाएगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक इसका मैं दूसरा तरीका भी बताता हूँ। देखो इसका सेकंड मेथड, सेकंड मेथड क्या रहता है इसका, देखिए सेकंड मेथड में बोलता है मेरे पास अनुपात कितना है ए और बी का, तीन रेशो दो है, और हो कितना जाता है, एक रेशो चार है। उसने क्या बोला, 20 लीटर मिश्रण को निकालकर उसमें उतना ही क्या मिला दिया जाता है, बी में मिला दिया जाता है। अब बी के अंतर्गत क्या है, मिलाया जाता है। अब बी के अंतर्गत मिलाया जाता है तो मैं क्या कर लेता हूँ, जो ए पार्ट है उसको मैं समान कर लेता हूँ। क्यों क्यों? क्योंकि जो घटेगा बढ़ेगा वह तो बी में घटेगा या बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि जो लिक्विड की मात्रा है वह हम किस में मिला रहे हैं, बी में मिला रहे हैं। तो इस प्रकार से जो घटना बढ़ना है बी में है, तो इस प्रकार से इसमें तो हम मिला ही नहीं रहे, ए में तो हम मिला ही नहीं रहे, तो ए में नहीं मिला रहे तो ए को हम क्या कर लेते हैं, ए को हम इक्वल कर लेते हैं। ठीक है, ठीक है, क्या कि बी का हिस्सा तो इसमें क्या किया जाता है, मिलाया जाता है। तो बी का हिस्सा मिलाया जाता है तो जो घटेगा बढ़ेगा वो तो बी में घटे बढ़ेगा। तो मैं ए को क्या है, इक्वल कर लेता हूँ। ए को इक्वल कर लेता हूँ तो क्या करूँगा, ऊपर वाले को एक से मल्टीप्लाई कर दूँगा और नीचे वाले को तीन से मल्टीप्लाई कर दूँगा। तो क्या है, ये आपस में इक्वल हो जाएँगे। देखो ऊपर वाले को एक से मल्टीप्लाई किया तो क्या रेशो आएगा, तीन रेशो दो ही रहेगा। नीचे वाले को तीन से मल्टीप्लाई किया तो तीन रेशो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। तीन रेशो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। अब देखो, अब इनका डिफरेंस देखो, ए तो इक्वल हो गया। अब जो 20 लीटर मिश्रण हमने मिलाया है, ठीक है, जो 20 लीटर मिश्रण हमने बी में मिलाया है, अब उस 20 लीटर मिश्रण में मिलाने के बाद कितना डिफरेंस आ गया, पहले दो था, अब कितना हो गया, बारह हो गया। तो कितना डिफरेंस आ गया, दस का डिफरेंस आ गया। कितने मिलाने पर आया है, बीस लीटर मिलाने पर आया है, तो एक कितना हो गया, दो हो गया। तो अब ये दो आ गया, तो इस प्रकार से जो अब की वैल्यू है वह मैं निकाल सकता हूं। कैसे, देखो अब कितना अनुपात है मेरा, तीन रेशो बारह है, तो टोटल अनुपात कितना हो गया, पंद्रह हो गया, और पंद्रह इंटू टू कितना हो गया, थर्टी लीटर हो गया। तो टोटल अब जो है वह हमारा कितना हो गया, थर्टी लीटर हो गया। समझ गए। अब अब की भी बात हो गई पूरी, तो मैं पहले का भी रेशो निकाल सकता हूँ। पहले रेशो कितना था मेरा, पाँच था, तीन और दो टोटल पहले कितना था मेरा, देखो पहले पाँच था, पाँच कितने लीटर के बराबर है, थर्टी लीटर के बराबर है। क्यों? क्योंकि मैंने इसको ही पूरा लीटर मान लिया। पाँच किसके बराबर है, थर्टी लीटर के बराबर है, और पाँच ही कितना आ गया, सिक्स आ गया। ठीक है, तो छः लीटर जो है या छः क्या हमारा अनुपात आ गया। तो उसने बोला पहले प्रारंभिक में अनुपात कितना था, प्रारंभिक में हमारा अनुपात कितना था, तीन रेसो दो था, तो छः की मल्टीप्लाई तीन से कर दो और छः की मल्टीप्लाई दो से कर दो, तो इस प्रकार से अठारह और बारह हमारा क्या है, राइट आंसर आ गया। तो दो जोन सा आपको मेथड अच्छा लगे उससे कर सकते हो। बेसिक भी मैंने बताया और ये दूसरा मेथड भी बताया। इसमें बस आपको ये याद रखना है, अगर बी में मिलाया जाता है तो ए को इक्वल कर लो, अगर ए में मिलाता है तो बी को इक्वल कर लो, ठीक है। अगर बाई चांस मैं ये बोल देता ए में मिलाया जाता है तो हम क्या कर लेते, बी को इक्वल कर लेते। बी को इक्वल करने के लिए क्या करते, चार की मल्टीप्लाई ऊपर वाले से कर लेते, दो की मल्टीप्लाई नीचे वाले से कर लेते। फिर आप बोलोगे सर यहाँ पर ये तीस लीटर आ गया, मान लिया आपने पंद्रह इनका टोटल रेशो था और दो इनका लीटर आ गया, एक के बराबर दो की वैल्यू आ गई, पंद्रह के बराबर तीस की आ गई। तो हमने इस पन तीस को पाँच से क्यों डिवाइड किया इससे, क्यों? क्योंकि देखो अब का अनुपात बी का कितना है, तीस हो गया, और ए का कितना है, पाँच है, तो टोटल लीटर कितना है, तीस लीटर है। और ए जो है पहले जो था वह कितना था, पाँच था, तो पाँच की तीस को तीस ही मैंने जो लीटर है टोटल मान लिया, दोनों का हमने क्या किया है, टोटल तीस लीटर मान लिया। तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं, जैसा आपको इच्छा करे। देखो दोबारा बता देता हूँ, ये चीज़ करने के बाद ये रेशो आया, कुछ नहीं करना, इस जो ये एक की वैल्यू आती है अब वाले से मल्टीप्लाई कर देनी है, तो पंद्रह दूनी कितना हो गया, तीस आ गया। तो इस तीस को उठा के इससे डिवाइड कर दो, कितना आ गया, छः आ गया। बस ये हमारी वैल्यू निकल के आ गई। अब जो पूछे उसकी मल्टीप्लाई आप कर सकते हो, ठीक है। देखिए इस सवाल से आपका और क्लियर हो जाएगा, थोड़ा है तो अलग पर क्लियर हो जाएगा। देखो क्या, बहत्तर किलोग्राम कॉपर और जिंक के मिश्रण में कॉपर और जिंक का जो अनुपात है वह पाँच रेशो चार है, और कुछ मात्रा में जिंक इसमें मिला दिया जाता है जिससे इसका कुल अनुपात दो रेशो तीन हो जाता है। तो कितने किलोग्राम जिंक मिश्रण में मिलाया जाता है? किसकी बात पूछ रहा है? जिंक की बात पूछ रहा है। दो चीज़ें मेरे पास क्या है, एक कॉपर है और एक जिंक है। कितना अनुपात है उनका? पाँच रेशो चार, और बाद में कितना हो जाता है? दो रेशो तीन। क्लियर? अब देखो ध्यान से देखना है, उसने क्या बोला, कुछ मात्रा में जिंक मिला दिया जाता है। क्या मिला दिया जाता है? देखो जिंक मिला दिया जाता है। अब जो मिलाया जाता है उसके दूसरे वाले को हम क्या कर लेते हैं, इक्वल कर लेते हैं। इक्वल करने के लिए क्या करूंगा, इस दो की मल्टीप्लाई ऊपर से कर दूंगा और इस पाँच की मल्टीप्लाई नीचे वाले से कर दूंगा, तो कितना रेशो निकल के आ जाएगा। देखो पाँच दूनी दस और चार दूनी आठ, और पाँच दूनी दस और पाँच दिए पंद्रह। देखो कॉपर क्या हो गया, इक्वल हो गया, और जिंक क्या हो गया, जो मिलाया था घटा या बढ़ा, कितना बढ़ गया, पहले आठ था अब पंद्रह हो गया, जिंक कितना बढ़ गया, सात बढ़ गया। यहाँ तक तो मेरे ख्याल से किसी बच्चे को डाउट नहीं होगा कि जो मिलाया जाता है उसके अपोजिट को हम क्या कर लेते हैं, इक्वल कर लेते हैं। अब उसने मेरे को एक चीज़ और दे रखी है, क्या दे रखी है कि टोटल कितने केजी है, बहत्तर केजी है। कितने केजी है, बहत्तर केजी है। और पूछ क्या रहा है, जिंक पूछ रहा है। तो अब इस बहत्तर में से मैं ये तो पता कर सकता हूँ ना मेरे पास कॉपर कितना है, जिंक कितना है। कैसे, देखो टोटल बहत्तर केजी है भाई साहब मेरे पास, और बहत्तर में कॉपर का अनुपात कितना है मेरे पास, पाँच है, और टोटल अनुपात कितना है, नौ है। तो कॉपर का अनुपात पाँच, टोटल कितना नौ, तो नौ अठे बहत्तर, पाँच अठे चालीस, ये चालीस क्या आ गया, कॉपर आ गया। अगर जिंक की बात करें तो जिंक की टोटल कितना बहत्तर, जिंक का हिस्सा कितना है चार है, और टोटल कितना है पाँच और चार नौ है, तो नौ अठे बहत्तर, आठ चौक बत्तीस। तो बहत्तर में से मेरे पास चालीस तो कॉपर निकल के आ गया, और जिंक कितना निकल के आ गया, बत्तीस निकल के आ गया। उसने पूछा भी कितना है कि जिंक की मात्रा कितनी मिलाई जाती है, तो जिंक मेरे पास टोटल कितना है, बहत्तर है। मिलाने के बाद अनुपात कितना हो जाता है इसका, आठ हो जाता है, और बढ़ कितना जाता है, सात बढ़ जाता है। तो आठ चौक कितना हो गया, बत्तीस हो गया, और सात चौक अट्ठाईस क्या हो गया, जिंक मिश्रण में मिलाया जाता है। तो यह हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये मैंने मिलाने से पहले का निकाल लिया। ठीक है, मिलाने के बाद जिंक का अनुपात कितना हुआ, आठ हो जाता है, समझ गए। और फर्क डिफरेंस कितना पड़ता है बाद में, सात का। तो या फिर ये भी बोल सकता हूँ कि आठ किसके बराबर है, बत्तीस के बराबर है, आठ चौक बत्तीस, और सात किसके बराबर होगा, चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो अट्ठाईस के बराबर हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम इन सवाल को बना सकते हैं। मेरे ख्याल से डाउट तो किसी बच्चे को रहा नहीं होगा। क्यों, किसी बच्चे को अगर इसमें डाउट है ये तो निकाल ही सकते हैं भाई साहब। कैसे, देखो मैं बोल दूं मेरे पास टोटल बहत्तर किलोग्राम कोई भी चीज़ है, और ए और बी का अनुपात मेरे पास पाँच रेसो चार है। तो बताइए ए का हिस्सा कितना, बी का हिस्सा कितना, तो ये तो आप कर सकते हो। कैसे, देखो ए कितना पाँच, टोटल कितना नौ, इंटू कितना बहत्तर, तो नौ अट्ठे बहत्तर, पाँच अट्ठे चालीस, बी कितना चार, टोटल कितना नौ, इंटू कितना बहत्तर, नौ अट्ठे बहत्तर, आठ चौक बत्तीस। तो वही तो चीज़ निकाल ली है मैंने, देखो वही चीज़ निकाल ली है। ठीक है, इसमें ए और बी की जगह कॉपर और जिंक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you student.